असलो के तरकस में कोशिशों का तीर जिन्दा रखना असलो के तरकस में कोशिशों का तीर जिन्दा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिन्दगी में लेकिन एक बार फिर फे जीतने की उम्मीद को जिन्दा रखना साथियों बहुत बहुत स्वागत था आप सभी का PBR स्टडी में उमीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई बढ़ियां चल रही है सभी साथी जो टेली गराम पे जोईन नहीं किये अब तक वो हमें टेली गराम पे जरूर जोईन कर लें जिससे कि वो घर बैठे आराम से पढ़ पाएं प्यार से और अच्छे से वो जो भी उनकी उमीदें हैं उसे पूरी कर सके आगे बढ़ें ये लाइब नमबर थार्ड है लक्ष बैच की आज कुछ नया होगा यूपी डियालेट सीकेंड समेश्टा ना लाइब थार्ड विकेंड समेश्टर के लिए मैट्स क्या होगा यहाँ पर ध्यान देना देखो आज हम प्रेक्टिस कुश्चन करेंगे ठीक है आज करेंगे अभ्यास प्रस्न थोड़ा सा अभ्यास प्रस्न से ये होगा कि आपको जरूरत लगेगी कि हमें पढ़ना क्यूं है जो कुछ कुश्चन हम करवाएंगे आप नहीं कर पाएंगे तो आपको लगेगा कि मुझे पढ़ना चाहिए और फिर उसके बाद जब पढ़ाएंगे तो मज़ा आएगा ऐसे रूल बताते हैं कुछ भी कुश्चन करवाते हैं तो आप लोग को लगता है इसे हुआ अभी ना मतलब का हो रहा है कौन मतलब नहीं ना इसका तो कुछ चीजें तो आप लोग पढ़ चुके हैं वो तो करेंगे ही जैसे बोर्ड मास रूल था बाकी कुछ हम नया भी करेंगे आज ठीक है आगे चले चलो बोर्ड मास रूल सभी पढ़े हो कि आओ चलो कि इसको देख लो एक बार जल्दी से कर देख यह यह बताईए मुझे सबसे छोटा सा सवाल कि चरपदों की संख्या कुल कितनी होती है जबाब दीजिए चर पद्यानी बैरियव हल स्कुल कितने होते हैं सभी को पता है आरती राय वर्तिका सिंग स्वेता दिव्या गोल्डी सिंग डिग्गु बलागर मनीशा सिंग सबके कमेंट आ रहें बता बया सिंगेंट चैप्टर में जोड़ घटाना गुड़ा भाग है इसमें घातांक का नियम भी है सिंगेंट चैप्टर में तो प्रेक्टिस कुश्चन आज मान की चलेंगे आप यह बताईए जैसे यक्स की घात 5 इंटू यक्स की घात 3 का मान क्या होगा बताईए जवाब दीजिए चलिए कुछ लोग इतने बेसरम होते हैं कि किसी टीचर का नाम रख लेते हैं और उसके नाम से आकर होते हैं थोड़ी तो इज़्जत करो चलिए देखिए यक्स की overcome 5 है ना और ये क्या है एजरी है यहा पर घातां का एक निएम होता है गुड़ा करने पर घाते जूड़ जाती है ऐसे जैसे अगर हम बात करें ये क्या है पहला घातां का नियम मान लो एक पावर यम इंटू एक पावर यरन ईक्वल अगर बेस सेम है खाते अलग-अलग हैं तो ये यम्पलफ यन हो जाती है ये हो जाता है ठीक है समझ रहे हो तो खाते जूड़ जाती है तो यक्स की पावर 5 प्लफ हो जाएगा 3 इक्वल हो जाएगा यक्स का 8 यानि आपको आपसा नमबर सी सही हो जाएगा है ना ये घातांक का पहला नियम है ये भी आपके चैप्टर में बहुत महारत्वपुर्ण भून का निभाता चैप्टर में दिया गया है आज कुछ प्रेक्टिस सवाल है इसका मान क्या होगा बताइए देखिए आपे समझेए बहुत जल्दी इसका जवाब दीजी अगर आप DL8 के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए बहुत जरूरी है सभी प्रेक्टिस नापदेजिन में से कोई नहीं सिकेंड कोशन है अगर A साहिए तो 2A कमेंट करेंगे D साहिए तो 2D C साहिए तो 2C लिखेंगे बताइए बीजे कुमार परजापती जी जवाब दीजिए दिपेस SDO चलिए बहुत अच्छा बेरी गुड़ आईए गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है जैसा कि बताया गया था तो इसमें क्या करोगे आप भाई अगर ये सभी सजाती ये पद है या भी जाती ये पद है जैसे भी है उससे नहीं मतलब चर सेम है तो सेम चर की पावर आपस में जुड़ जाएंगी तो इनको आप यक्स की पावर 3 इंटू इनका यक्स का पावर 1 इनका माइनस 3 तो एक काम करोगे आप पता है का देखो पांच का 3 में गुड़ा होगा यहाँ इसका गुड़ांक 1 है तो ये 15 हो जाएगा यक्स की पावर 3 इसका प्लस 1 और इसका प्लस माइनस का 3 तो पंद्रा यक्स पावर वन यानि पंद्रा यक्स ए वाला सही है ना लेकर लो फट से ए वाला सही है कोई डाउट है तो बता दो मुझे वैसे भी आप यह प्लस और माइनस घात खतम कर सकते हों किसी को कोई डाउट है तो मुझे बताये जाओ देखिए बोर्ड मार्च रूल आप इसके पहले पढ़े हो ना भया पढ़े हो ना चाच्छा देखो आगे बढ़ो घात आंक वाले पर आजाओ साथ की गहात यक्स और इसकी गहात तीन कमान होगा एक आईस यक्स नौन आप दीजिन में से कोई नहीं जबाद दीजिए थार्ड नंबर में देखिए यूपी डियलेट सिकेंड समेश्टर वाले बिल्कुल दिल थाम के बैठेंगे क्लास का टाइम डेली राद 10 बजे है आज क्लाफ लेट है और सुबह 7 बजे भी इस टाइम को किया जाएगा सुबह 7 बजे आप रिपीट कर सकते हैं ठीक है सुबह 7 और राद 10 बजे दोनों टाइम जुड़ें एक समय नई क्लास चलेगी एक समय रिपीजन होगी किसी भी समय नई चल सकती है किसी भी समय रिपीजन हो सकती है इसलिए सुबह 7 राद 10 बजे दोनों टाइम जुड़ें आईए इसका आंसर होगा बीवाला सही देखे ये होता है सुतर a का पावर यम इसका यन इक्वल a का पावर यम इन्टो यन होता है ये तुम्हें सबको पता है घात अंके नियम में तो भाई इनका आपस में गुड़ा हो जाए गती नेक्स होगा लिखो मुश्किल सिंग भाई मुश्किल सिंग इन लोग की थोड़ी मुश्किल आसान करिए कुश्चन नमबर चौथा में चलिए आगे बढ़िए इब अतावा हो साथी हमरे कि वाई का पावर सुनना का मान का होए हो कोई नहीं इन में सो कोई नहीं जल्दी करो देखो अगर ये फोर नमबर है अगर ए साही है तो फोर ए बी साही है तो फोर बी सी है तो फोर सी ऐसे लिखिए रजनी पर जा पती मोहिनी बीजय मेनत नहीं होती ना कंटेंट में इसलिए बच्चों का मज़ा नहीं आता है हावा में चल रहा है ना सब कुछ आजकल हावाओं में तूने रंग घोला ना कैसे है वो किसी भी चरपद की घात सुनने होने पर उसका मान वन होता है चाहे वो चरपद कुछ भी हो कोई भी चरपद हो उसका मान जो है सुनने घात पर वन आता है ठीक है सब का मान क्या होता वन होता है पच्वा सवाल में आओ पच्वा में देखिए यह क्या हो रहा है पता है तुम का कनाही हो यह सिर्फ प्रेक्टिस हो रहा भी पढ़ा नहीं रहा हूँ अगर मैं रेगुलर क्रास पढ़ाऊंगा तो बहुत बढ़िया समझ में आएगा यह सिर्फ अभ्यास प्रफ्न है प्रेक्टिस है चलिए तीन यक्स की घाते 21 डिबाइड भाई यक्स की घाते 20 एकमान का हो है भाईया चाच्चा बतावा हो यह प्रेक्टिस में भी हमें एक टॉपिक खतम कर देंगे तीन यक्स तीन एक्स एक्तालीस तीन एक्स माइनस वान तीन एक्टिया उलेला भाईया ना ना आप दी जिन में से कोई नहीं पांच में अगर सी सही है तो तुम लिखोगे चाप पांच सी डी सही है तो डी ऐसे अंसर का तरीका है यह सवाल नबर पांच सी या डी या ए या भी क्या या भवही आपढ़ाई ध्यान दे हो राजा नई तो बुझाया उजाई नहीं जान तांग नहीं या जो बाबू की चक्कर में परिसान हो ना आं लाइन में कुछ लोग बाबू वेबी की चकर में बाबा से मुलाकात पहत्त कर लेते हैं। इस चक्क्र में परिसान ना रहो। कई बार बताया हूं। यह इंटरनेट वाला प्यार बड़ा खतरनाक होता है। देख रहा हूं सीमा सीमा पार करके आजा रही है भारत में। यह यह प्यार वार का लफ़ड़ा बड़ा गंदा होता है। नहीं बोजपूरी हमें नहीं आवद थोड़ा बहुत जानी थी बस चला देखा देखे भाग करने पर घाते घड़ जाती है एक अपावर यम और एक अपावर यन एक इक्वल होता है एक अपावर यम माइनस यन ठीक है यह होता है घातां का नियम इसी नियम पर यह लगेगा तो तीन का घात यह हो जाएगा यक्स का एक इस माइनस यक्स का बीस है तो इसमें घड़ जाएगी घात तो तीन यक्स आएगा कि आए भाईया आज में ए सही है क्या सही है बाबू भाईया एस है यह राजा लिखला फट से चला आए सभाइक समाज में आईगा तो लिख ले जल्दी से नहीं हम लोग अवधी लोग है न तो अवधी थोड़ा थोड़ा बोले आवध अब मम्मी उम्मिक न सुनावा करें तो लोग नहीं गड़बड हो जाए देख लेक कुछ होईगा नहीं अगला बड़े देखिए आप लोग ना चुप चाप पढ़ा करिए गार्जियन को मत सुनाया करिए इसमें क्योंकि पढ़ाई की बात ना आप ही लोग तक रहना चाहिए नहीं तो फिर वहीं होगा ना अच्छा आज कल के गार्जियन भी बड़े चलांक रहने लगी है पता ह और होम गार्ड कंवान्डेंट का मामला चल रहा है सभी समझ रहे हो गए वोसमें कंवान्डेंट जी काय रहे थे अलोग जी को क्यों का पढ़ाएगा उन तो खुद नहीं पढ़ा है उसे सिलेबस पूछो यू पीएसस्य का नहीं पता होगा समझ रहे हो तब यह बताओ ज पूझ लोन को नहीं पता है है ना चलिए देखिया आगे चटमा देखिए बहुत छोटी छोटी चीजें है अब ही स्टार्टिंग है इसलिए मैं बहुत छोटा छोटा प्रैक्टिस करवा दे रहा हूं ठीक है आगे चलें देखिए घात क्या होती है भाग करने पर घड़ जाती है तो यह हो जाएगा सेबन यक्स पावर नाइन और यह देखिए वरियेबल इक्वल है ना यक्स और यक्स तो पावर क्या होती है सब्ट्रेक हो जाती घड़ जाती है तो इसमें से घड़ जाएगा फाइनल में सेवन एक्स का इसक्वायर आ जाएगा एका देशी भासा में साथ एक्स घाद दूई कहा जाता है ठीक है तो साथ नमबर पर चलिए आगे बढ़िए अब थोड़ा सा कुछ अलग लिखा भाईया सब ही लिखा हो लिखा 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 आठ नमबर मान लेका मनाईन का तो आए लिखा कि तो आए ना यतना उपर न लिखा कि दिखावे न करें तू प्लस कुछण ध्यान से देखिए जब आप फट फे देना मजाग की बात हमेशा नहीं डिवाइड बाई टू तो सारा ब्रेकट बंद कहे दिया इसका मान क्या होगा इसका मान क्या होगा जो बहुत ही तेज हैं वो बताएं तेज तर्रार वाले पहले बताओ जल्दी से सवाल नमबर आठ है दीपेस बताइए जल्दी करिए कुछ लोग हमारी तुलना करी मिनाटी से कर रहे हैं एक ची जानते हो गिने तुम बता देता हूँ आज मैं इसको आंसर बता बताता हूँ कुछ लोग जो पढ़ाता है न उनको भी यूटूबर बोलते हैं तो गदाओं की पार्टी तुम यह जान लो जो भी कोई अगर आपको किसी परकार की सीख्षा दे रहा है वह यूटूबर नहीं एजुकेटर होते हैं कि क्या लिए जिए नंटां चीह को अफिए यूटूबर ओं फोते हैं। जो दिखाते हैं कि देखो आज मेरी गईया ने इतना मैत वोबर की है और देखो मेरी मम्मी जा है रोटी बनाने जा रही है देखो मेरे भाईया अब पर सुसू कर दिया है वो सब यह सब दिखाते यह फिर गाली करते हैं जैसे God को कुछ सिखाते नहीं तुमें कि को भी जी पर समझ रहे हो बाइक पर जा रहें काड़ी पर ज़ाव दिखा रहें देखो बघल में वह 22 भाग रही है देखी लुखर रही है अ Europos future खेत दहां लग रहा है वह उन्गर ओर हो यहां तो है कि सब्सक्राइब में A सही होगा ना तो 8 A B सही होगा तो 8 B C सही होगा तो 8 C तो ठीक है इसका correct answer होगा 8 A 17 होगा सबी कर लोगे ना देखिए आज practice question है लेकिन मैं हल भी करवा दे रहा हूं साथ साथ में तो साथियों board mask के rule के according सबसे पहले छोटा कोश्ठक हल करते हैं इसके अंदर की चीजें हल करेंगे भाग करोगे इसमें 4 हो जाएगा 4 में 6 जोड़ोगे 10 हो जाएगा एक के बार में हम 2 निप्टा दिए इनको जोड़ोगे यह हो जाएगा 15 फाइनल में 17 अंसर आएगा कि अरे मेरे बोटल में कोई नहीं पीता है तुम लोग काई परिसान हो यार मैं बोटल इफी ले जुठा करता हूं मेरा बोटल कोई लेना जाए तुम्हें पता हैं यह बोटल सब उठा ले जाते ना इदे उदर मैं खोजता रहता हूं वाई मेरा बोटल कौन ले गया पहल यह अच्छा एडिया है समझ रहे हो किफी चीज से अगर आप परिशान हो लोग भाग लेके जाते न उसको अपने हिसाब से गंदा किये रहो कि अच्छी समझ गया चला हो आगे बढ़ा एक था और बतावा एक थी आओर बतावा एक हाल ना कर आव लेकिन तीन प्लस लेको यहाँ पर टू डिवाइड बाई थ्री फिर प्लस थ्री प्लस फाइफ डिवाइड बाई टू यह बंद और यह बंद और यह बंद इसका मान बतावे क्या आएगा बताईए इसका आंसर है पहला नो बताईए जवाब दीजिए यह जीरो है सुनना देखिए बोर्ड मास के रूल के यह सारे कोशन में बता चुका हूँ अगर आपको आता देखो मैं फ्रेंड बोला तो इन लोगों को कम समझ में आया अब फ्रेंडी बोल दिया ज्यादा समझ में आ यह सब चाहब है वही करते हैं एक जने लिखाता है तब तो अच्छा बात है कौन लाइन न जाई तो यह लिए तो जुठा रहा जाते ना चला ठीक है फिल हाल चलिए आगे बढ़े देखिए इसका आंसर हो जाएगा 55-6 मुझे जहां तक लग रहा यही होगा कर लोगे न सभी 55-6 आएगा कब है ठीक है आगले बढ़ते हैं यह बी वाला होगा ना इन में बी सही है कैसे है क्यूं है मैं नहीं बताने वाला आज प्रेक्टिस होगा टोटल कुल से प्रेक्टिस मिला करके कुशन नमबर दस यह बताओ कि संख्या ओओ ओ हो हो गे बंटी येट नहीं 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 सेवंट्यवन शिक्टिवअन एटी सेवन एनन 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 97 सेवन में भाज संख्या बताओं भाज संख्या कोई है या नहीं है अगर है तो ठीक है नहीं लिख दो कोई नहीं कोई नहीं बी वाला अप्षन है 87 और 97 शी वाला अप्षन है only 87 दी वाला है only 97 बताओं मेरी कलास में इतनी पापा की परी कहां से आती है एक लोग पूछ रहे हैं यह आती नहीं इनकों मैं ले के आता हूं तुम्हें काहे को जलन हो रही चलो जल्दी करो भाई फटाफट हो गया खतम मैंने लिखा भाज्य संक्या देखिए आज प्रेक्टिस सेट है यह एक परकार से टेस्ट हो रहा है तो यहां पर बहुत जादा हम एक्स्प्लेन नहीं करेंगे अगर आप रेगुलर क्लास में आओगे तो वहां पर एक्स्प तेन फैक्टर होंगे और शब trafficking सकतें तो इनके तो 3 हो गैं कभी बी जनम में इनके भी नहीं हो गरें चाहें आख रहें लोग नहीं है ऐनख है व मिद्द्ध anything क्या भाजिसन मागे solo का देखा एक होए सताफी होए तीन होए और अन्तीस होए इनके चार-चार फाइक्टर है तो यह भाजे संक्या बाकी सब यह भाजे ठीक है अगे बढ़ें दस नंबर 11 नंबर हो गया 11 नंबर में जवाद दीजिए देखा हो बहुत कुछ पढ़ें का है वे भाई साहब बहुत कुछ पढ़ें का यही बतावा चलब तू यही बतावा फिर सबही तीन बटा जीरो कमान का होए बहुत जल्दी करवा दे रहें सुरू में जिससे अभी आगे पढ़ाएं तो आपको थोड़ा-थोड़ा इंट्रेस्ट आए कि अगर अगर जीरो का हम ऐसे भाग करेंगे तो जीरो बार जाएगा तो यह जीरो आएगा तो यह जीरो आएगा अगर यह जीरो आएगा तो अपनी वाइफ के सामने कुछ भी काहोगे तुम्हारी बात हाँ इसा गलत है सिद्धों होगी तुम कितना भी कहलो कुछ भी कहलो कितना भी समझाये लो तो कितनी बार भी ले जाओ कोई फरक नहीं पढ़ने वाला यह अनंत जाएगा इस जनम में नहीं खतम होने वाला समझ में आए ना यह क्या होगा आनंत होगा इसी की आप ओजित अगर जीरो बटा तीन होता तो तो इसमें अगर जीरो में ऐसे तीन से भाग करते तो यह जीरो बार जाता तीन जीरो जीरो खतम हो गया आप नीचे कुछा नहीं यह बताईए अधी कोण है इन में अधी कोण कौण सा है पहिला 180 वाला है जुशर का 181 वाला है तीफर का 91 वाला है और चाउथा भाईया कोई नहीं बतावा हो अधी कोण अप्टिव सेंगल जबाब दीजिए फटा फट जल्दी कर ये देखा कुछ लोग के अतना तेज आई है न इसे पड़ात राद राद मोबाईल एसे गिर जात पड़ता से पड़ते नहीं वास्तों में ध्यान लगाएं वह आवाज इसलिए तेज करके रखें मोबाईल की मम्मी सुन रही है पापा सुन रहे हैं हाँ देखो इसके पहले अधिकोंड खतम हो जाता है यह बरियात कोंड में इंट्री कर रहा है तो यहीं है क्योंकि 91 से लेकर 179 तक अधिकोंड होता है आज याद कर लेना लिख के रख लेना देखे 11 बच गया है मैं बहुत देर तक नहीं चलाओंगा मैं बहुत देर तक नहीं चलाओंगा मुझे भी देखना है आगे कुछ अब तो का है बताई का देखेगा है समीकरण और सर्वसमीका मैं अंतर जानते हों जैसे पहला है एक्स स्क्वाइर प्लस सेबन एक्स बलाबर फाइफ और दूसर का है इन दोनों में कौन समीकरण है समीकरण बताओ इसमें कौन समीकरण है और कौन सर्वसमीका है बताईए जबाद दीजिए बहुत अच्छा सवाल है बतावा हो चच्छा लोग कायक सरमाता चच्छा चाची अंकल अंटी भाईया भावी सबही जागत रहा चला बतावा देखिए इसमें समीकरण की बात करें अगर तो समीकरण वो होता है जो बेरियेबल्स के किसी एक निश्चित मान के लिए सर्टिस्फाइड होता है लेकिन सर्वसमीकरण जो होती है न ये महा बेवफा होती है इसमें कोई भी मान तुम रख दो ये हर एक मान के लिए सर्टिस्फाइड होती है कुछ भी मिले इसे बफ समझ रहो बस इतना अंतर होता है और ये क्या होता है ये नियायत वफ़दार होता है ये चरपद के कुछ निश्चित मानों के लिए ही सटिस्फाइड होता है यानि कुछ निश्चित मान ही है जिनको रखने पर दोनों तरफ पांच आएगा लेकिन इसमें तुम कुछ भी रख दो ये क्सवाई के मान ये हमेशा दोनों तरफ बराबर आएंगे बस इतना सबसे बड़ी पहचान होती है समीकरण और सर्बसमीका की ठीक है तो जो भी candidate मैथ वाले हैं वो धृद्यान दें देखिए मैस ना आना बहुत बड़ी बिमारी है ठीक है मैथी ना आना ये बहुत बड़ी बिमारी है यह मैं नहीं कह रहा हूँ यह तुम लोग कहते हो खुदी और अभी क्या है कि मैंने आप लोगों के लिए एक नया बैच लाया है जिनको गडित में कुछ भी नहीं आता गडित का गाह नहीं आता ना उन्हें पूरा सिखाया जाएगा यह आफर चल रहा था इस्पेसली जो भी कंडिडेट सीखना चाहते हैं नीचे स्क्रीन पर नंबर चल रहा है उन पर संपर करें आज बहुत से इस्टुडेंट के पेमेंट फस गए हैं पेंडिंग में हैं या फिर नहीं हो पाए किसी कारण से बड़ी मुसीबत में थे बेद देना ठीक है बिल्कुल जीरो से सिखाया जाएगा 24 इंटु 7 इसकी रिकॉर्डिंग उपलब रहेगी रिकॉर्डेट प्लफ लाइव दोनों देखने का उप्सन होगा गड़ी सिखाने की गारंटी होगी कुछ नियम और सर्तों के साथ इन दोनों में से कोई भी आप चूज कर सकते हो मुश्किल सिंग कोई कहरें एक फीजादा है भाईया देखो 700 रुपए में एक साल के लिए ठीक है हम तुमें 7000 रुपए देंगे एक साल के लिए तुम हमारे यहां काम कर दो आंलाइन सिर्फ दो गंटे करना घर बैठे बताओ करोगे नहीं करोगे मैं 700 रुपए में तुमें साल वर के लिए दे रहा हूं तुमें जादा लग रहा है मैं बोल रहा हूं मैं 700 में एक जीरो और लगा दूँ मैं 7000 रुपए दूँगा आपको घर बैठे हमारा अनलाइन वर करना टेली एक साल तक नहीं करोगे ना तो कैसी उमीदे करते हो यार यहां जो लोग साथ में वर करते हैं आधा दरजन से ज्यादा लोग हैं उन्हें साथ से दस दस बारा बारा हजार हर महीने सेलरी देना होता है और तुम कहो कि हमें 720 साल बर के लिए जादा है तो फिर पोरिया लेलो एटी जोला में अवो का लजाएक पीपर एक पेड़ेक नीचे बिछाओ और तक थी लेलो पहले जो आती थी समझ रहे हो वह लजाएक रगड रगड लिखाओ यह तरीका है आओ लोड चले पुराने जमाने की और बाकी यह लाखो रुपय के पैनल और एलेक्ट्रिस हुआ है आओ दो यह चला बैए तो जेका जेका जुआइन करें सब्सक्राइब करें जेका बोरिया बिस्तर लएक पिपर एक पेड़ेक नीचे जाएक बैठाएगा है रगड रगड तक्थी पे लिखाएगा है पिर उजास अब ही देखा वहीं हुँँ आज के लिए बस इतना ही सुभधाएं हर कोई चाहता है एसी वाला रूम चाहिए डिजिटल पैनल की क्लास चाहिए लेकिन फिरी में मिले कहते हैं आपने बड़ी बुरी इस्तिती है हमारे देश के यह एक मात्र ऐसे लोग हैं कि लगा एगर फिरी में कहीं हेर बीला लाईन लगा करने और लिए लैंगे के लिक बात है कि नहीं थे ले थे है कभी कामें देगा जडाई हूं कुछ ना कुछ वज़ा होती है अगर कबूतर को भी फिरी में दाने चुनने को मिलते हैं ना उसके पीछे जाल छुपी होती है तो फिलहाल मैं ऐसा नहीं करने वाला हूं मैं दिखा रहा हूं पहले तो फिलहाल कलास रात के 10 बजे सुबह 7 बजे रात के 9 बजे और भी अन्य टाइम पर चलती रहेंगी हाँ टेली गराम पर हमें जॉइन कर लीजिए बाकी मजा की चीज़े थे दिल पर नहीं लेना यह टेली गराम पर जॉइन कर लेना यहां पर सारा फिरीक मिलेगा जो भी है तो चला सब बात खतम गुड़नाइट अपना और अपनी वाली का ख्याल रखना नहीं कोई और रखने लगेगा तो फिर आपको दिक्कत होगी कर दो झाल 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 झाल